स्वागत है दोस्तों, और आज का टॉपिक में दोस्तों बात करेंगे फिर एक कस्ट को लेकर। Construction Cost, जब आप बिल्डिंग का प्लिंथ बीम आप बनाते हैं तो Construction जब आप करते हैं तो कब करना होता है कि प्लिंथ जब हाइट आ गया है आपका तो ब्रिक वर्क आप काम कर चुके हैं, उसके ऊपर से आप प्लिंथ बीम दे रहे हैं, तो Construction आप सेटरिंग आर लगाकर डंडी आर बिछाकर उसके बाद से आपका कास्टिंग करने के बाद कंस्ट्रक्ट हो जाता है। तो एक ये होता है कि Construction जब प्लिंथ बीम का होता है तो काफ़ी खर्च हो जाता है। अगर आप कैलकुलेशन वाइज नहीं चले हैं, प्लानिंग वाइज, तो ड्यूरेशन वाइज जब आपका काम होते रहता है प्रोग्रेसिंग में, तभी आपको ये मुसीबत हो जाता है कस्ट को लेकर। तो इसीलिए प्लिंथ बीम का टोटल आपको कितना Construction Cost लगेगा ये चीज़ का कैलकुलेशन करेंगे। और कैलकुलेशन उतना भी वास्ट नहीं है, सिंपल सा कैलकुलेशन है जो आप समझ सकते हैं, और इसी कैलकुलेशन का कॉस्ट जो है आप अपना काम में लगा सकते हैं। और अंत में जो है आपको ये रिजल्ट आ जाएगा कि आपको कितना खर्च लगेगा आप अपने लिए जब प्लिंथ बीम कंस्ट्रक्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, मान के चलते हैं जो आप प्लिंथ बीम लगाने जा रहे हैं वो अपना एक रूम के लिए लगाने जा रहे हैं, और जहाँ पर जो लेंथ है अपना दस फीट है और ब्रेथ जो है अपना बारह फीट है, ठीक है। तो इस तरीके का रूम में आप चारों तरफ से प्लिंथ बीम आप लगाने जा रहे हैं, और जो अपना सेक्शन है, जो अपना एरिया है, वो अपना दस इंची बाय दस इंची का प्लिंथ बीम लगाने जा रहे हैं। तो सिंपल सा है, लेंथ आपको टोटल लेंथ कितना हो गया, तो दस फीट इधर से, दस फीट नीचे से, बारह फीट बारह फीट करके आपको टोटल लेंथ ten ten twelve twelve forty four feet आपको लंबाई हो गया। ब्रेथ जो है अपना दस इंची है, मीन्स भागा बारह से करके आपको फीट में आपको कन्वर्जन zero point eight three feet आपको ब्रेथ हो गया। हाइट भी आपका दस इंची है तो zero point eight three feet हो गया। तो आपको पहले सबसे पहला जो है वॉल्यूम निकाल लेना है, तो वॉल्यूम अपना जो टोटल वॉल्यूम है वो अपना फोर्टी फोर कर दीजिए, और उसके बाद से आपको zero point eight three, zero point eight three breadth height करके आपको फीटर फीट क्यूब में निकल गया। इसके बाद से मीटर क्यूब में निकालना है, मीटर क्यूब में आपको बस भागा कर देना है thirty five point three one four seven से, जो कि अपना मीटर क्यूब में कन्वर्जन हो गया, ठीक है। Means one metre cube equal to thirty five point three one four seven feet cube होता है, इसीलिए फीट क्यूब को कन्वर्जन करने के लिए डिवीज़न आपको इतना से करना है। तो इतना करने के बाद आपको टोटल वॉल्यूम निकल आया। तो जिस तरीके से मटेरियल में आपका क्या क्या लगेगा, यहाँ पर कंक्रीट जो कि अपना सीमेंट रेत बजरी है वो अपना कंक्रीट लग गया, स्टील लगेगा, आ, लेबर लगेगा, कंट्रैक्टर दिए हैं तो कंट्रैक्टरशिप का जो परसेंटेज है वो प्रॉफिट वो वो देना होगा, एक्स्ट्रा चार्जेस आ रहा है तो वो भी आपको जोड़ना होगा, ठीक है। तो कॉस्ट अब जान लेते हैं। तो फर्स्ट कॉस्ट जो है अपना कंक्रीट कॉस्ट है। तो कंक्रीट कॉस्ट में जो टोटल वॉल्यूम है बस आपको रेट से मल्टीप्लाई करना है कि रेट जो अभी जो मार्केट रेट है वो एक मीटर क्यूब के लिए आपको सिक्स थाउजेंड वन हंड्रेड चार्ज लगता है। तो टोटल कंक्रीट क्यूब जो है टोटल वॉल्यूम आपको जितना होगा zero point eight six four five into rate, ठीक है। तो आप यहाँ पर सोच रहे होंगे कि कौन कंक्रीट का है डायरेक्ट कर दिए, सीमेंट रेत बजरी एक एक करके हम कर लेते हैं। तो कंक्लूजन क्या है कि सीमेंट रेत बजरी का टोटल कैलकुलेशन करने के बाद और उस वॉल्यूम के दौरान में आपको Total Cost कितना पड़ जाता है, तो कंक्लूजन करके रिजल्ट जो है आपको ये आया है कि कंक्रीट डायरेक्ट आप जो रेट अगर इतना कर लेते हैं तो आपको एक ही बात होता है, सीमेंट, इसमें सीमेंट भी आ गया, रेत भी आ गया, बजरी भी आ गया, ठीक है। तो ये एक थंब रूल की तरह आप यूज़ कर सकते हैं कि कंक्रीट कॉस्ट जो है आप डायरेक्ट लगा सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो टोटल वॉल्यूम हो गया अपना, रेट हो गया, तो Total Cost भी हो गया five thousand two hundred fifty seventy three. अब बात कर लें स्टील, तो स्टील कॉस्ट जो है एक बीम के लिए आपको देना होता है one point seven five percentage of the steel reinforcement to the total volume of concrete. Total volume जितना भी कंक्रीट आप यहाँ पर कास्टिंग करते समय में दे रहे हैं प्लिंथ बीम में, तो उनका जो है टोटल वॉल्यूम का one point seven five percentage आपको स्टील देना होता है, ठीक है। तो इतना आप स्टील जो है पहले वेट निकाल लेते हैं। तो स्टील में टोटल वेट जो है अपना डेंसिटी हो गया, वॉल्यूम है, ठीक है, वेट इक्वल टू डेंसिटी अपना मालूम है स्टील के लिए सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड फिफ्टी हो गया, और वॉल्यूम जो है परसेंटेज है वो अपना वो वन पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है, और जो टोटल है अपना वॉल्यूम जो है अपना zero point eight six four five. तो इतना करने के बाद आपको total weight of the steel आ जाता है, जो कि अपना के जी इतना है hundred eighteen point seven six K G आपको लग जाएगा आपको प्लिंथ बीम कंस्ट्रक्ट करने में, ठीक है। बारह बाय दस का एक प्लिंथ बीम कंस्ट्रक्ट करने में आपको एक से अठारह पॉइंट सेवन सिक्स के जी लग जाएगा। और कॉस्ट आपको बस रेट मल्टीप्लाई करना है, जो कि अपना फिफ्टी टू पॉइंट नाइन जीरो है, और ये रेट जो है अपना श्रीजी स्टील का है और टी एम टी स्टील है, ठीक है। तो ये हो गया आपको total cost of the steel, जो कि अपना six thousand two hundred eighty two point four आपको पैसा लग जाएगा आपको आ, स्टील में ये प्लिंथ बीम के लिए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों लेबर को लेकर। तो लेबर रेट जो है अपना टोटल मटेरियल कॉस्ट का पच्चीस परसेंट होता है, ठीक है। तो एवरेज में मिनिमम बीस से लेकर तीस परसेंट लेकर चलते हैं, तो एवरेज पर ट्वेंटी फाइव परसेंटेज करके आपको मटेरियल कॉस्ट आपका twenty five percent of the material cost देना होता है। लेबर कॉस्ट आपको खर्च पड़ जाता है। तो मटेरियल कॉस्ट में आपको कंक्रीट कॉस्ट और स्टील कॉस्ट, जो कि अपना यहाँ पर कंक्रीट कॉस्ट five thousand two hundred seventy और स्टील कॉस्ट six thousand two hundred eighty two हो गया। तो दोनों समेशन यहाँ पर करके आपको पुट करके आपको Total Cost लेबर कॉस्ट आपको इतना हो गया, ठीक है। तो Total Cost आप निकाल लेते हैं, तो कंक्रीट कॉस्ट आपको इतना हो गया, स्टील कॉस्ट six thousand two hundred eighty two और लेबर कॉस्ट जो है अपना two thousand eight hundred eighty eight. और यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा खर्च चार सौ रुपया रख देते हैं, क्योंकि आपको क्यूरिंग करना होगा और एक्स्ट्रा खर्च लग जाएगा इधर से उधर कहीं पैसा आ, किल के लिए, कुछ भी तारों के लिए छोटा मोटा, तो एक्स्ट्रा खर्च और क्यूरिंग के लिए आप इतना रख दीजिए। और Total Cost आपको यहाँ पर समेशन करने के बाद हो जाता है fourteen thousand eight hundred forty three point four, ठीक है। अगर आप कॉन्ट्रैक्टर को देकर आप काम करवा रहे हैं तो कॉन्ट्रैक्टरशिप करने के लिए उस उनका एक परसेंटेज छुटिया कर आप टेन परसेंट प्रॉफिट आप दे सकते हैं, जो कि अपना Total Cost का ten percent thousand four hundred eighty four पॉइंट थ्री, ठीक है। तो ये अपना प्रॉफिट, ये भी अगर समेशन कर लेते हैं तो Total Cost जो कि आपको प्लिंथ बीम बनाने में लगेगा वो आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो Total Cost जो है अपना Total Cost इतना है fourteen thousand eight hundred forty three point four plus contractor को जितना दिए हैं ten percent one thousand four hundred eighty four point three, means total summation sixteen thousand three hundred twenty seven point seven total cost आपको पड़ जाता है प्लिंथ बीम बनाने में। अगर जो है आप इस तरीके से दस बाय बारह का रूम में प्लिंथ बीम आप दे रहे हैं, जिनका जो है विड्थ और हाइट जो है अपना दस फीट बाय दस फीट है। तो ये है दोस्तों अपना Total Cost, सॉरी ये हो गया अपना Total Cost जो कि अपना sixteen thousand two hundred seven three hundred twenty seven point seven.
So दोस्तों इसी तरीके से प्लिंथ बीम का कैलकुलेशन किया जाता है Total Cost को लेकर, ठीक है। अगर ये कॉस्ट आपको शुरू में मालूम हो जाता है तो उसके बाद से आप जब साइट पर काम करवाते हैं, अपने घर बनाते हैं, तब आपको ये मालूम हो जाता है शुरू से, और उसी तरीके से प्रोग्रेस और ड्यूरेशन वाइज आप कॉस्ट भी निर्धारित करके रखते हैं बजट, और जो खर्च है वो करवा सकते हैं। तो यही था दोस्तों, उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरीके का Construction वीडियो आपको मिलता रहेगा इस चैनल में। सो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, गुड बाय।